जिसको कहते हैं ना मोस्ट डेंजरस बीच तो वो यही है नीम बीच ही है एक बात नोटिस कर लीजिए कि गंगा मैया जितनी शान्त होंगी न जहां पे उतनी उनकी गहरा ही डबल होगी तो इसमें अब वो उनके पापा यहां से डूब गए हैं शायर यही हमारे शशांक वहिया ने मिठाई भीजी थी मेरट से तो सपना और गए थी गोड और शक्कर यह तो मेरे हैं और शक्कर यह उन्होंने भीजा और यह दो दियाने ना गुलाब जामन दो थे तो उसने अलग रख दिया कि आप निखाओगी और वीडियो आज में क्योंकि ना मेरे को बहुत सारे कमेंट आये थे कि आप जो डेंजरिस जगया है स्नान करने की घाट है या बीच है वो दिखा दो कि तो फिर ताकी वैसे तो डेंजरिस तो देखो तब होता है तब हम एक्स्ट्रा मतलब डेंजर रिस्क लेते हैं परमारत में रीसेंटली के साथ साथ ओर नीचे नीचे उतरते जाते हैं और फिर वह बैज आते हैं पहले मैं अपनी इसे शुरुआत करती हूँ पहले में सुबह जा रही हुए और सुबह ने श्रमा जी वाली जो वीडियो में मैं जब स्टार्टिंग कर रही थी, मैंने आपको जगे दिखाई थी, वहाँ भी कुछ पॉइंट ऐसे मुझे दिखे थे, यही पर राम राम कर लेती हूँ, राम राम जी, वेलकम बैक टू दा चैनल, होप आप सब अच्छे होंगे, स्वास्त होंगे, मस्त होंगे, और हमार बहुत अच्छा लगता है, सच में, हम उधर सनान करते थे, यह बीच में पत्थर जो बड़े रखे है, इसमें एक इस तरीके से फसा हुआ चेर जैसा बना हुआ है, कि आप उसमें फस जाओगे, और क्या कहते हैं, मतलब इधर उधर नहीं जा सकते हैं, लेकिन जरासा भी आगे गए, उस दिन ना चंद्र जब ग्रहन था ना, एक भाई साब थे, वो यह देखो, यह पत्थर के बाद सीधा गड़ा है, और वो गड़ा कितना होता है, आप यह देखो, इस बाउंटरी के बाद ना, कहीं लंबे होते हैं, हाइट होती है, लेकिन उधर फ्लो भी तो बहुत थे होता है, आप यह देखे, ठोड़ा सा लोग आगे बढ़ते हैं, कि ठोड़ा बढ़े ठोड़ा और बढ़े, और सीधे, गड्रे में चले जाते हैं, ऐसे होता है, हम इस पथर के बीच में आते थे, म मैं गई थी, मैं खुद उसमें आगे गई थी एक दिन, मतलब जब मैं विश्व संद्ध रेनू के साथ ही नहारीट स्नान कर रही थी तो आगे जाते-जाते मुझे लगा कि बहुत आगे गड़ा हो जाएगा तो मैं वहां तक यह देखो यह आपको दिख रही है यह कैसे बुल-बुले यह चुट रहे हैं पता चल जाता है जहां पर गहरी तब मैं देख रही थी इस चीज को यह देखू इसके बाद सीदा घहरा है नहीं है इसके बाद मैं सोच रही थी और अब तो नदिन में clear दिखाई दे रहा है सुबह सुबह जब आई थी तो नहीं दिखाई दिया था अगर डगमंग आ गए ना पत्थर में सर्वीक सर लग तो उससे पहले में दिखा कि आजाती हूँ पर कल जब मैं यह लेने आई यहां पर गंगा जल तो मैंने देखा फैमिली वाले बैठें पढ़ा क्या करते हैं ज्यादतर एक्सिदेंट होते हैं गंगा जी किनारे जो होते हैं वो कुछ लापरवाई की वज़े से होते हैं उन्ह मैंने बोला तो उन्होंने हटाया मैंने का यहां बच्चे डूब जाते हैं वह एरिया वह भी बहुत है वह है वह है कि आपको सुरक्षा का ध्यान रखना पड़ेगा अपना का इस पीछ रेलिंग पर टकर है नहीं कि वैसे तो टूटरी है उपर से घंगा जी का फोट्यकाइश कांडे अशेश के अडेश कंपेल यह चानल पर वाले-उस वाले सो बहुत है कल मेरी भाई साफ हरजिंदर बात ही कहें के वहना एक महिने से यहि हों है अब जाके देखूंगा इंसे मिलके बहुत अच्छा लगा अभी चलते चलते टकरा गए आपको मिलकर लेकर जाते हैं वे कहते कैमरा करना क्या है मैंने कफी रिस्पोंसिबल्टिस हो जाती है बहुत ज्यादा इस तरह हम फ्री गूम रहे हैं सारी यूएस कैनेडा कोई जर्म लोगडाउन में और अपने घरों को देख रहे हैं बंदपड़े घरों को अब ये काम भी करना जरूरी है भाइसाब से मेरी बात हुई कल वह काफी देर बात हुए उनसे तो शर्मा जी करते थे वह बात कमेंट भी करते थे फिर मैंने पहचान लिया बनका रहे यह तो कमें बच्चे के साथ ऐसी होता है अब यह मैं आगी वानप्रस्त के आपे मुझे फिर भी काफी सेफ लगता है बरसात के दिनों में तो फिर भी थोड़ा सा हो जाता है लेकिन इन दिनों में बहुत सेफ है यहां पूरा रिस्क है यहां भी कम कोई है आगे जो है आगे वाले पर थोड़ा सकम है नहीं मैं रहती है तो यह देखो आफ लो देखिए कि जब नीचे डहलान पर जारी गंगा जी तो फ्लो कितना ज़्यादा है अब पर यहां पर चेन बंदी हुए है तो चेन को पकड़ कर सकते हैं यहां यहां तक दिख रहा है उसके बाद पूरा पत्थर पत्थर है अगर कोई गिरेगा तो धड़ान से फिर पत्थर में सर लगेगा तो यह अपनी जीवन है और इसमें आपके कितने प्यारे देख रहे होंगे ना वह भी नहीं बचा पाएंगे आपको क्योंक मूला कर रहे हैं लेकिन यह बहुत देखो जान टाल रहे हैं यह अपनी जब पकड़ी नहीं पकड़ी नहीं तो बहुत स्केन है यह पर अगड़ रहे हैं और मॉट पूरा जो घाट बने वह न पर गाट की तरीके से नहाएंगे तो ठीक रहेगा और अगर घाट पर भी अगर आप रिस्क लेंगे तो फिर वह तो आपकी अपने उपर है कि आपने जान जुचके अपनी जान रिस्क में डाली यह को यहां भागवद चल रही है मैं ना गाट के बीच में सी निकल आई नवदी धाम गंगा सागर यत्रा परमार्थ की तरफ जा रहे हो जहां रामलीला हुई थी ना परमार्ट से पहले आता है वो गेट परमार्ट का गेट वो है पहले वाले में जहां यह वाच लगी वही न यह तो इसमें अब उनके पापा यहां से डूब गए हैं शायर तो भईया यह तो है वह बहुत डेंजरस एरिया हम आके मैं और बैठने के लिए कि आप आके यहां बैठें जब मैं और यहां के बैठते थे ना चैनल नहीं था हम कितनी बार यहां पर आते थे और बैठते यहां पर बड़ी चुटी चुटी बर्ड आती थी पैरी-पैरी तो यह घाट नहीं है और यहां पर फ्लो देखो कितना है वहां थी अरती के तयारी हो रही है फिर दे गेंगे कि नहीं डहूंने फाले देंगे और निन जाने देंगे हम लोग ना दोनों बच्चों को कराया था होस्टल में मसूरी ना तो उदर करा दिया और मैं अकेली थी तो हजबन लास्ट एक्सपायर हो गए थे तो बस गंगा एक बार आये थे तो मन लग गया है यहां पर और सेफ है नहीं बिल्कुल में एक वीडियो और बनाना है अब अब अच्छा लगता है अब बिल्कुल नैच्रल वह बोलते हो बिल्कुल बनावती नहीं लगता कुछ भी आपकी वीडियोस मेरा एक्चली बनावती कुछ दिखा नहीं रहे ना मेरको ना इधर आना पड़ा है वहां बाई सब है ना जो सपाई कर रहे हैं तो मुझे हसी यह देखिए अब देखो कितना गहरा है यहां से आपको साफ दिख रहा होगा बहुत गहरा है मैं सादवी जी के साथ वहां नहीं थी उस वाले उसमें यह जनवर जो शिवरात्री पिनाए थे हम उस ब्रिज के वहां पे तब जल बहुत कम था अगर आप इस टाइम रिस्क लेंगे और तब भी ना हमारे यहां तक आगया था जल बदब वहां पर यहां तक आता है अगर आपका पैर यहां तक जलाता है और अगर आपका पैर फिसला नी इसमें तो फिर आप गए फिर नहीं बजा पाएंगे क्योंकि यहां पर फ्लो बहुत तेज है एदेखों आप अगर आप आगे जाके नाएंगे तो फ्लो से पता चल जाता है यह देखिए उसके यह पत्थर उपर उसके नीचे तो गहरा गड़ा यह सारा पूरा यहां पर आके नाएना सिर्फ बैठ के आनंद लें देखो कितना अच्छा है यहां से संसेट बहुत सुंदर लिखेगा इस तरफ हमारे उदर की साइड थोड़ा कम हो गया लेकिन इधर की साइड बहुत फ्लो है क्योंकि इधर अभी मतलब अप प्राइवेट घाट जैसे होगे नहीं तो इनको आप ध्यान से नहीं है यहां पर स्नान कीजिए कि यह देखो ममी ममी खावी सारा बिच्चे को नहीं दिया आइज जंपिंग बंद हो गई उदर से मैंने किए उसके बंद हो गई क्योंकि सेटी किके विजए से किये है पुश्य थे किसी कि मों पर हम जो काम करते हैं उसको बंद करवा रहे एक मतलब मैंने जंप जब राफ्टिंग की थ लास्तियर उसके बाद मैं सुनती आ रही हूं तो भी से सुनती आ रही हूं कि वह जंप वहां से बंद हो गई है मैं का अगर आफ्टिंग करूंगी तो एक बार और जंप मारूंगी को कहरें बंद होगी किसी की टांग मी चोट लग गई थी वह वैसे ठीक था वह बहुत रिस बीच भी पता है नीम बीच तो कुछ जगह ऐसी है जहां पर तो बिल्कुल ही डेंजर है खत्रा ना मोल ले कि प्रया कल नहीं जा पाई मैं क्योंकि कल ना अंधेर हो जाता फिर वीडियो जैसे वहां से आई ना फिर कुछ क्लियर भी नहीं दिखता और सब्सक्राबडी बा बाइचांस मेरे पेट में दर्थ हो गया बहुत तेज और फिर मैं गई नी आज मैं जाओंगी और लक्षमन जूले की साइड है यह नीम बीच है लक्षमन जूले की साइड अलोहा जातने रव उधर का दिखाना है आपको इस तेम बहुत रश मिल जाएगा है और स्कूटर पर मैं आगे लगाऊं गया देखो बिल्ली या भी आपक यहां सोती हो यह मैं आगी अलोहा वाली रोड पर अलोह आगे हैं और मैं जारी हूं इदर नीम बीच पर क्या बात है है क्या बात है मैंना स्कूटर हमेशा ऐसे ही जगह पर खड़ी करती हूँ यूपी ना मेरे को तो पैदल नीम बीच पर वाहन ले जाना बना है वैसे प्रतिबंदित है वैसे ले जाते हैं लोग ऐसे नहीं मानते तो मुझे लग रहा था कि मैं वाक करके जाओं यहां से वह ज्यादा बैटर रहेगा पर चलना बहुत अच्छा होता है वही सेहत के लिए बारिश बहुत ज वाहन लकमादित अभ अच्छा है पर चलम कर बताः है तो तो बिलनों अच्छा है है पर तो मुझे काम हो तो आफ शबात बार आपसे मिलोंगी मौल से दीत है हो जाना है अगा और यह यहीं के रिशिकेश ते तो कहरें के जाते वक्ता आज मुलातात हो गहीं तरी मैंने यहां पर आक एक वीडियो बनाए था कि मोस्क ब्यूटिफुल बीच वह ब्यूटिफुल तो है से बीची बोलते हैं गंगा जी कहां पर अब वह तो गंगा का किनारा बोलना पर ब्यूटिफुल बीच के नाम से मैंने बनाया था रिशिकेश का लेकिन वह मुस्ट डेंजरस भी है इसको कहते हैं न मोस्ट डेंजरस बीच तो वह यही है नीम बीच है क्योंकि यहां पर बहुत डैथ होती है और जादा तर यंग्स्टर की होती है उधर घात के पास ज जाता है फिर से एक बार बनाया मैंने इसलिए कि लोग मेर को बार बार बोल रहे थे शायद वो नए जुड़े हैं तो हमें भी ना जो जैसे अपडेट होता है ना करते रहना चाहिए साल डिट साल दो साल बाद पता नहीं कहा रहे है कि एक जाने का गाडिया जाने का रस्त बना दिया है जहां थोड़ी सी जंगर दिखती है ना महां पर घेरने के लिए बहुत कुछ है यहां पर देखने में बहुत ही प्यारा बहुत ही प्यारा सबसे शांती वाला एकदम गेरी आई और यह पहाड अभी तक भी देख लो जब मैं आई थी उस टाइम यहां पर उस और जहां पर बोर्ड रखा है ना डेंजर जोन आप देखो वहां पर गीली मिट्टी है आप समझ लो कि वहां पर गीली मिट्टी है और जल आता होगा गंगा जी का यहां पर रात को यहां तक पक्का आता होगा जहां पर गीला गीला है कई बार इसमें पानी भी होता है क्य यहां पर लिखा हुआ है पानी आता है लोग यहां पर खड़े हो जाते हैं और वह धस जाएगी तो आपको पता है नहीं चलेगा क्योंकि सोफ्ट होती है एकदम से ऐसी हुई थी यहां पर तीन चार डैत हुई थी जो कचरा देखो पहले तो बस यह बीचों का सत्यानाश कर करते हैं तो यह थीक है कि अभी काफी साफ है जितनी वीड यहां पर रहती है चाहे ले जाएंगे इसको ठाके नहीं तो यह तो बहुत सड़ गया होता हुआ है को देखो यहीं पर सनान हो रहा है तो फैमली वाले आएं आसपास रोके होंगे कहीं बाता रहें एक देड़ मह सब्सक्राइन के लोग बार जबता है अच्छा बार बार ऊंदे लाते हैं न की मार साफ एक लिए इंसकोन सोच्टेकंट टीन है यह और उसकान रहो गासी फिलक्ठी यह वाले एरिया वो पहरे सुरक्षा की द्रिष्टी से जहां पर बोड लगाया है बहुत डेंजरस है बहुत डेट होती है यह वाले एरिया शमशान है पूरा फ्लो है यहां पर वहाँ थोड़ा से छोटा सा पानी मिलकुली बीच बनता था वहाँ पर जरसा मैं उसको क्रोस क बहुत बड़ी गलती मेरको अब रिलाइज होता है जब उन्होंने बोला ना इसमें धस गए बच्चे जो डेत हुई थी क्या कहते है रेट में तब मुझे लगा मैंनका वो हाथसा तो मेरे साथ भी हो सकता था इतनी बड़ी महाबेफ कुफी करी और हो सकता है वो धर जाती न बट जितना खूबसूरत है उतना ही जवर्दस डेंजरस है अगर आप जैसे वह लोग बैठे हुएं बैठके बहुत सारे आके बुक्स बढ़ते हैं यहां पर योगा सन की क्लासिस बी सुबह सुबह चलती है लेते हैं लेकिन ऐसे बैठोगे तो इसकी ब्यूटी एक अलग बैठने के लिए यहां पर होटल्स होते हैं आसपास में तपवन हैं तो लोग आ जाते हैं बच्चे आते जातर और मैं इस पहाड पर चड़के वहां से आई थी और इस पहाड पर चड़ी चड़ी थी क्योंकि उस टाइम बिल्कुल पानी वह था ना ओर नीचे था यह हर किसी की चोई जेक सी नहीं हो सकती तो यह एरिया ऐसा है आपने जैसे भी मन को संतुष्टी मिले ना चुपचा बैठके साइड में दूर बैठ जाओ अपने म्योजिक सुनों या भजान सुनों कुछ भी सुनों पर दूर बैठे रहो भई और यंग बच्चों को स्पेश कि यह दे कि मैं तो यह आके बैठने की सोच रही थी अभी वह पैर देखो कितने दसे हुए नीचे तक मैंने आपको परमार्त निकेतन वानप्रस आश्रम घीता मतलब घीता भावन वह सारी एक सी है वहाँ पे सिर्फ एक चीज का ध्यान रखना है चेन पकड़के नास्नान करना है अधरवाइस अब हमारे यहां भी डेंजर होता जाएगा क्योंकि चेन जो मैं जिस बीच के पीछे पड़ी रहती हूं कि वहां पे बहुत सारा जगह आ गई यह पत्थर आ गया है उसकी वजह से जो गंगा जी का जो लेवल है और पीछे चला गया है तो लोग ना औ पर घाठ हो चेन बंदी हो वहीं पर नहाए अधरवाइस को ओता है कई बार तो चेन भी बंदी भी गंगा जी के फ्लो के आगे वह कहते हैं जब प्रकरती अपना वह दिखाती है तो यह सब इंसान की सारी चीजे दरी की दरी रह जाती है परमारतनी केतन वानप्रस आश्रम और सुरक्षा की दृष्टी से जो कह रही हूं गीता भावन वहाँ पर चेन ने सब जगा लगी हुई है और बाकी आप यह इधर अगर त्रिमेनी घाट की सरफ नातनी है वो मुझे ज़्यादा सेफ लगता है क्योंकि वहाँ पर एक चेन से ऊपर ऊपर चेन बांद रखी ह मतलब ऐसे दो दो करके ना ऐसे तीन तीन कि कोई जाएगा तो उन चेन में फस जाएगा वह अच्छे से प्रोपर घाट के चारीकी से बनाया है क्योंकि वहां पर लोग जादन हस्नान करते है और आगे उसके आगे हैं बहात्तर सेड़ी हैं वहां सारा पिंड़ दान होता है वहां अपने जो लोगों के शराद वगरा वो करने आते हैं पिंदान करने आते हैं वह पे और यहां पे बच्चे जो है हमारे यंग्स्टर वो क्या कहते हैं इंजॉय करने आते हैं राफ्टिंग करने आते हैं सामने भी शमशान घाट है उदर मैंने दिखाया था पहले वहां तो टाइम टाइम पर देखिए फैमिली है तो टाइम टाइम पर अलर्ट करना बचा रहा है बिल्कुल जरूरी है यहां के ना आत्म साथ करने की जरूरत है चुपचा बैठ भी जाओ ना अगर पीछे भी बैठ जाओ थोड़ा सा इधर भी बैठ जाओ तो कोई वो नहीं है इ जो दयानद आश्रम है वो भी थोड़ी सुरक्षा की दृष्टी से ठीक नहीं है क्योंकि वहां पर भी डाउन में जारी गंगाजी और फ्लो बहुत ज्यादा है और कई लोग जो है वो साइड में होके नातें घाटके ठीक है वो भी पर कुछ भरोसा नहीं होता आप बैठ तो माता-पिता बच्चों का ध्यान रखें बचे माता-पिता का ध्यान रखें और आपकी जिंदगी अपनी है एक बात नोटिस कर लीजिए कि गंगा मैया जितनी शांत होंगी न जहां पर उतनी उनकी गहराई डबल होगी यह देख लीजे यहां बीच में बनते आ रहे है यह भवर से देखो जितनी शांत है उतनी गहरी है और साइड में यहां से भी शांत बहरी है जहां पे पत्थर है वो वैसे खतरनाक है कि आपके सर में लग सकता एकुछ भी लग सकता है बट इट इस वेरी एरी डेंजरास यह वाला जो पॉइंट है गंगा जी का बहूत मॉ पच्छे रिषी के जा रहे हैं तो वह पुझे रिषी के जा रहे हैं तो वह कौन से एरिये में जा रहे हैं और तो झाल झाल